तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मतवाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SA20 2023 पहला सेमीफाइनल मैच। दोस्तों पता ही जो पहला सेमीफाइनल है Pretoria Capitals versus Paarl Royals के बीच में खेला जाएगा। अभी थोड़ी देर तो पहले ये मैच खत्म हुआ था, फिर से ये दोनों टीमें सेमीफाइनल खेलने के लिए आ गई है। अगर हम यहाँ पे जो इससे पहले वाले मैच की बात करें ना, तो प्रिटोरिया कैपिटल्स के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था, हारे या जीते, और लेकिन खुल के खेलता है और इतनी ज़बरदस्त बल्लेबाजी करता है कि एक बड़ी जीत हासिल करता है प्रिटोरिया कैपिटल किसके, Paarl Royal के सामने। एक बार तो Paarl Royals ना थोड़ा सा फंस चुका था, इसने सोचा नहीं था जब मैच शुरू हुआ होगा उससे पहले कि हम यहाँ पे जीतने के लिए नहीं बल्कि क्वालिफाई करने के लिए खेल रहे हैं, क्योंकि एक टाइम पे ना एक इनको बनाने थे, 220 के आसपास का टारगेट था, लेकिन इनको पता था यार 220 हमें यहाँ नहीं चाहिए, 163 163 चाहिए, क्योंकि अगर 163 से कम बनाते तो ये बाहर हो जाते, डरबन सुपर जाइंट्स ना यहाँ पे क्वालिफाई कर जाता। हालांकि कुछ हाथ तो यहाँ पे प्रिटोरिया कैपिटल्स का भी रहा। प्रिटोरिया कैपिटल्स बोला कि भैया हम ना देखा था पिछले मैच में डरबन सुपर जाइंट्स आए थे, हमारी धज्जियां उड़ा के चले गए थे, तो हमें ना डरबन सुपर जाइंट्स के सामने नहीं खेलना, क्योंकि एक टाइम पे बिल्कुल मैच को फंसा लिया था। लग रहा था कि जो Paarl Royals की टीम है ना 163 तक ना पहुंच पाएगी और बाहर हो जाएगी और डरबन सुपर जाइंट्स क्वालिफाई कर जाएगी। लेकिन उसके बाद जिस तरह से कॉलिन इंग्राम, जेम्स निशाम और ऐसे पार्ट टाइम गेंदबाजों से गेंदबाजी कराएगी, बोला लो भैया मारो मारो एक पहुंचो, हमें ना तुमसे ही खेलना है, हमें ना डरबन सुपर जायंट्स से डर लग रहा, धज्जियां उड़ा दी है। तो दोस्तों क्या मतलब Paarl Royal को इतनी हल्की टीम समझ ली है प्रिटोरिया कैपिटल की ना भैया जो सेमीफाइनल है हमें तुमसे ही खेलना, दूसरी टीम से ना खेलना। तो अगर आपने अभी जो मैच खेला गया इस मैच को देखा होगा तो आपने बोला कि हाँ बिल्कुल ये तो हलवा ही समझ रहे होंगे इनको, क्योंकि पहले 220 का टारगेट करते हैं फिर एक तरफा इनको हरा देते हैं, रेल देते हैं। लेकिन याद रखना चाहिए जो इससे पहले वाला इन दोनों टीमों के बीच में मैच खेला गया था ना, उस मैच को Paarl Royals ने प्रिटोरिया कैपिटल्स को हरा दिया था 5 विकेट से, मतलब इन्होंने भी एक तरफा प्रिटोरिया कैपिटल्स को हराया था। तो शायद जो प्रिटोरिया कैपिटल्स होगी ना वो पुरानी बात हो गई इसलिए उसको भूल गया, लेकिन Paarl Royal तो याद रखेगा कोई नहीं, अगर आज तुमने हराया तो पहले हमने तुमको भी हराया था, अगर तुम भी थके हुए तो हम भी थके हुए हैं, दो थकी टीमें मतलब जो अभी मैच खेली फिर 24 घंटे से पहले इन दोनों टीमों के बीच में मैच होगा, वो भी फर्स्ट सेमीफाइनल का होगा। जो मतलब टीम मैच जीतेगी वो तो फाइनल में पहुंच जाएगी, जो टीम यहाँ मैच जीतेगी, जो टीम यहाँ मैच हारेगी उसका सफर यहीं पर समाप्त हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, बोलेंगे चलो अगले साल मिलते हैं। तो भाई लोग ये जो मैच होगा कौन सी टीम करेगी अपने नाम, प्रिटोरिया कैपिटल्स या फिर Paarl Royals? अगर आप ये जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। बस आपको करना है कि आप पूरी वीडियो देखनी है बिना स्किप करे हुए। तो चलो फिर जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, आपके बीच के रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट ना करेंगे कोई बाहर जाएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए ना जी, कोई भी ना आएगा। और करना क्या आपको कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना।
और हाँ, अगर आपको सभी मैचों में फ़ायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे में है, तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फ़ायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग, ये जो मैच है ना वेडनेसडे 8 फरवरी इंडिया टाइम अनुसार 9 पीएम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हो। दोस्तों यह मैच खेला जाएगा द वंडरेस स्टेडियम जोहानिसबर्ग में। यहाँ के मैदान पे अभी तक SA20 के 4 मैच खेला गया, जिसमें से 3 मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, एक मैच में क्या हुआ टारगेट चेज। मतलब ज़्यादा मैचों में यहाँ के मैदान पे क्या होते हैं टारगेट डिफेंड होते हैं, याद रखना इस चीज़ को। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 173, 173 रन। टारगेट चेज की बात करें 165, 165 के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 181, 181 प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 165 से 181 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना अभी जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो मैच होता है ना वो थोड़ा सा आपको मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलता है या फिर हाई स्कोरिंग देखने को मिलता है। ऐसा क्यों होता है? हम कह सकते हैं यहाँ का जो सरफेस है फ्लैट या ड्राई है, मतलब ड्राई कह सकते हैं क्योंकि शुरू में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रन बनता है, जो बॉल होता है बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से आता है, लेकिन जैसे जैसे थोड़ा सा मैच आगे बढ़ता है, जब बॉल पुराना हो जाता है ना तो जो थोड़ा एक्सपीरियंस गेंदबाज है ना उनको हेल्प करती है। मतलब पहली इनिंग में पिच फ्रेश होता है, बॉल भी नया होता है तो बल्लेबाजी करना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है, लेकिन जब सेकंड इनिंग आती है पिच थोड़ा सा पुराना हो जाता है तो जब तक नया बॉल आता है तब तक बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आता है, लेकिन जब बॉल थोड़ा सा पुराना हो जाता है सेकंड इनिंग में तो होता है क्या, जो एक्सपीरियंस गेंदबाज है ना इनको थोड़ा बहुत हेल्प करने लग जाता है। इसलिए यहाँ पे ज़्यादा मैचों में क्या होते हैं टारगेट डिफेंड होते हैं। और बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 59 मीटर से 83 मीटर की, मतलब एक साइड बड़ी है एक साइड छोटी है, तो जो सही स्पिनर्स गेंदबाज है ना उनके सामने चौके छक्के लगाना इतना ज़्यादा आसान भी नहीं होता। इसलिए यहाँ पे जो मैच होता है ना अक्सर मीडियम स्कोरिंग मैच हो जाता है। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो आपको 47 से 52 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 165 से 180 के बीच में देखने को मिल सकता है। अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो प्रेटोरिया कैपिटल ने एक मैच खेला और हार गया, तो प्रेटोरिया कैपिटल को जो ये मैदान है वो तो पसंद ना आया क्योंकि एक मैच खेला हार गया। Paarl Royals की बात करें तो यहाँ पे पहली बार मैच खेलेगा, देखते हैं जब पार्ल रॉयल पहली बार खेलेगा तो क्या कर पाएगा। वैसे एक मैच जोहान्सबर्ग के मैदान में पार्ल रॉयल को खेलना था, वो खेल भी रहा था, चालीस पैंतालीस रन बना लिए थे पाँच छः ओवर में, लेकिन उसके बाद वो क्या होता है कि वो बारिश आ जाती है और मैच हो ना पाते हैं। नहीं, 140-45 रन बना लिया था, मतलब 16-17 ओवर में बढ़िया बल्लेबाजी कर रहा था, लेकिन वो मैच हुआ नहीं तो उसको जोड़ा ना जाएगा। तो प्रिटोरिया कैपिटल्स ने एक मैच खेला हारा, और Paarl Royals की बात करें तो पहली बार यहाँ पे मैच खेलेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे पार्ल रॉयल की। तो पार्ल रॉयल ने जो अपने 10 मैच खेले ना, 10 मैच में से 7 मैच जीता, 3 मैच हारा। और दोस्तों जो 7 मैच जीता ना इसमें 4 मैचों में ना बोनस पॉइंट के साथ जीते। मतलब पार्ल रॉयल जो मैच जीत रहा था ना उसे जीत नहीं रहा था, एक तरफा जीत रहा था, बड़ी जीत हासिल कर रहा था, तभी तो 32 मतलब बिल्कुल टॉप पे पहुंचे, 32 पॉइंट्स के साथ यहां पर पहुंचे।
प्रिटोरिया कैपिटल। और अगर हम यहाँ पे आज के मैच में इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो भाई साहब अगर वेन पार्नेल कप्तान फिट हो गए होंगे तो वो खेलेंगे, अगर अवेलेबल रहेंगे, अगर वो फिट ना रहेंगे तो सेम Playing 11 के साथ उतरेंगे। अगर चेंज होना होगा तो बस यही एक होगा, नहीं तो बिल्कुल सेम Playing 11 के साथ ये उतरेंगे। क्योंकि जो इनकी ओपनिंग जोड़ी है फिलिप सोलो कुशल मेंडिस जबरदस्त बल्लेबाजी कर रहे हैं, मतलब शान से आते हैं, शान से ताबड़तोड़ शुरुआत करते हैं, बहुत ही ज्यादा मारते हैं। थेनिस द बरियन की बात करते हैं, थेनिस द बरियन भी काफी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। बाकी अगर हम यहाँ पे मिडिल ऑर्डर की बात करें तो रियली रसो, इनसे काफी ज्यादा उम्मीद थी, लेकिन अभी बहुत सारे मैच निकल गए, लंबी पारी ना आई। हालांकि कॉलिन इंग्राम पिछले मैच में आए और जबरदस्त बल्लेबाजी करी। जेम्स निशाम की बात करें तो भैया बल्ले और गेंद दोनों जगह से बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। बाकी अगर हम यहाँ पे प्रिटोरिया कैपिटल्स की गेंदबाजी की बात करें तो भाई साहब जो इनकी गेंदबाजी ना काफी ज्यादा जबरदस्त है, क्योंकि आनिश नोकिया की बात करें तो जबरदस्त गेंदबाजी कर रहे हैं, लगातार सभी मैचों में किफायती हो रहे हैं, विकेट निकालने। कप्तान वेन पार्नेल की बात करें तो ये भी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं। ईथन बोज की बात करें तो ईथन बोज भी लगातार सभी मैचों में विकेट निकालने किफायती भी हो रहे हैं। आदिल रशीद की बात करें तो ये भी किफायती भी रहते हैं, विकेट भी निकालते हैं। तो मतलब जो इनके गेंदबाज है ना वो गेंदबाजी नहीं कर रहे, आग फेंक रहे हैं। भैया इनकी जो गेंदबाजी है ना बहुत ही ज्यादा जबरदस्त चल रही, बल्लेबाजी भी इनकी बढ़िया, गेंदबाजी भी इनकी बढ़िया, तभी तो लगातार बैक टू बैक जो मैच जीत रहे हैं, बड़ी जीत हासिल कर रहे हैं, मतलब बोनस पॉइंट के साथ जीत रहे हैं। वहीं अगर हम यहाँ पे Paarl Royals की बात करें तो इन्होंने जो अपने 10 मैच खेले उसमें से 4 मैच जीता और 5 मैच हार गए, एक मैच नो रिजल्ट था। 19 पॉइंट्स के साथ यहाँ पर पहुंचे और बच गए। मतलब एक, एक हिसाब से ना शुक्रिया अदा करना चाहिए प्रिटोरिया कैपिटल्स का कि इनको न्योता दिया कि आओ आप ही हमसे सेमीफाइनल खेलो, क्योंकि हमें दूसरी टीमों से डर लग रहा है। नहीं तो अगर वो चाहते मतलब सही गेंदबाजी करवाते तो मे बी ये आज डरबन सुपर जायंट्स यहाँ पे होता। खैर कोई नहीं, अभी तो Paarl Royals है तो हम इनकी बात करेंगे। इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो आई थिंक एक चेंज हो सकता है, बिहान लूबे की वापसी हो सकती है, दूसरा तबरेज शम्सी की वापसी हो सकती है। ये दो चेंज हो सकते हैं किसके, Paarl Royals के खेमे में। अगर हम यहाँ पे इनकी बल्लेबाजी की बात करें तो जैसन रॉय भाई साहब को शुरुआत तो मिल रही लेकिन बड़ी पारी ना खेल पा रहे। अगर हम यहाँ पे पॉल स्टार्लिंग की बात करें तो पिछले मैच में इनको भी शुरुआत बढ़िया मिली थी लेकिन लंबी पारी ना खेल पाए। जोश द बॉस, जोस बटलर एकलौता बल्लेबाज है जो वन मैन आर्मी की तरह खेल रहा, थोड़ा बहुत जो डेविड मिलर है ये इनका साथ देते हैं, मतलब जोश द बॉस लगातार रन बना रहे हैं, डेविड मिलर थोड़ा बहुत साथ देते हैं। और एंड मॉर्गन की बात करें तो इनको भी शुरुआत मिलती है लेकिन लंबी पारी ना खेल पाते। तो अगर हम यहाँ पे बात करें जो इनकी बल्लेबाजी है ना, कहीं ना कहीं एक दो बल्लेबाजों को छोड़कर बाकी सारे बल्लेबाज स्ट्रगल कर रहे हैं, बढ़िया बल्लेबाजी ना कर पा रहे। गेंदबाजी की बात करें तो लुंगे एंगेंडी और बेजोन फार्चून ये दोनों तो बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं। इवान जोन्स की बात करें तो किसी मैच में बढ़िया गेंदबाजी कर पाते, किसी मैच में नहीं कर पाते। अगर हम बात करें तबरेज शम्सी की तो अभी जब से टूर्नामेंट शुरू हुआ ना तब से ये थोड़ा सा स्ट्रगल करते नजर आ रहा है। इनका भी जो गेंद है ना आ, सही टप्पे पे पड़ी नहीं है, तो सही टप्पे पे पड़ी नहीं है तो मुश्किल तो होगी और इनके लिए मुश्किल हो रही है। तो अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो जो Paarl Royals की गेंदबाजी है ना ये भी आधी अधूरी कहानी से, कुछ गेंदबाज बढ़िया कर रहे हैं, कुछ गेंदबाज बढ़िया नहीं कर पा रहे हैं।
तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपैरिजन करें तो भैया जो मुझे प्रिटोरिया कैपिटल्स की टीम है वो तो Paarl Royals से बेहतर नजर आ रही है एनालिसिस करने के बाद। चलो अब ना वो जानते हैं आ, कौन सी टीम जीतेगी ये जो मैच होगा। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ यार, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट ना करेंगे कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए ना जी, कोई भी ना आएगा। और करना क्या आपको, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें, जो मैच है ना वो 60 एंड 40 का, 60 Pretoria Capital and 40 Paarl Royals। तो अगर आप यहाँ पे चाहें जो मजबूत टीम है प्रिटोरिया कैपिटल उसके साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं अपनी बात को तो मुझे ऐसा लगता है जो मैच है ना Paarl Royals अपने नाम पे कर सकता है। देखो भाई लोग इसमें रिस्क है, अगर आप रिस्क ले सकते हैं तो मेरे साथ आ सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ये जो मैच है ना Paarl Royals अपने नाम पर कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूँगा, क्या बोलूँगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना? क्योंकि इस मैच की जो फाइनल prediction होगी ना वो आपको मेरे Telegram पे मिलेगी। और जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया मेरा Telegram वो तो काफ़ी ज़्यादा मजे में, काफ़ी ज़्यादा फायदे में। तो आप पीछे क्यों भाई साहब, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिया गया है, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.